हेलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वाया थे आपको अपने यूटूब चैनल स्टाड़िवेश सुजीत में तो दोस्तो आज हो क्लास टूगलत के हिंदी के महत्यपूण अबजेक्टिव कोसंस देखने वाले हैं जो मारे बोर्ड एक्जाम के लिए अती महत्यपूण है दोस्तो चले दोस्तो हम लगबारी बारी से देखते हैं परस्न को आपको थोड़ा सा ये जो कोसंस है थोड़ा सा धुदला दिखाए देगी लेकिन उससे कोई बात नहीं है सभी जो कोसंस है आपके लिए बहुती महत्यपूण है दोस्तो यहाँ पे पूछा गया है कि तिरिश कहान के कहनिकार कौन है बाल कृष्ण भठ चंद्रदर सर्मा गुलेरी और उदय परकास और डी है हजारी परसा दिवेदी तो यहाँ पे तीरिश पार्ट का पूछा गया है तो इस परस्ने का राइट एंसर क्या होना चाहिए तो यह उदय परकास जी इसका राइट एंसर और बाल कृष्ण भठ के बात चीत और जल्दी से टाइप कर देजिके हजारी परसा दिवेदी के द्वरा कौन से पार्ट लिखा गया था दोस्तो यहाँ पे थोड़ा से आपको धुदला दिखाए देगा लेकिन उससे कोई बात नहीं है ठीक आपको सभी जो कोसंस है हम प कूछा ग्या है कि कौन सरण हो जगा तो हार जित अशोग बचपाई इसका राइट एंसर जो जो जबाइब ऑपसंबर जो यहाँ पे जो सी और से विस परस्ण का राइट एंसर ऑप्सन में सी दिख़ते हैं और यहाँंपर परस्ण है कि मालती के पति का नाम क्या था चंद प्रस्ण को देखते हैं दोस्तों और यहां पर प्रस्ण भी आपके सामने आ चुका है कि एक खेल और एक पत्र के रस्णकार कौन है यहाँ पे लेख होगा ठीक एक लेख और एक पत्र के रस्नेकार कौन है एक लेख और एक पत्र के रस्नेकार कौन है मुहारा केस बाल कृष्ण भागत सी या अग्या जी तो यहाँ पे एक लेख और एक पत्र के रस्नेकार कौन है यहाँ पे बताना है तो इस परसने का राइट एंसर जो भी दोस्त आपसन नमर डी बता रहे हैं भगत सी उनका राइट एंसर होज़ेगा आपसन नमर डी किसी भी परकार की PDF की जोर्थ हो तो फोन पे के माध्यम से आपको PDF मीर जाएगा दस्तों अगर पेमेंट करते हैं तो क्योंकि हिंदी के लिए 50 रूपी से राखा गया है सब्जेक्टिव और अब्जेक्टिव के लिए और फिजिक्स कमेश्टी बाइलोजी अगर लेना चाहते हैं सब्जेक्टिव अगर लेना चाहते हैं फिजिक्स कमेश्टी बाइलोजी तो मातर आपको 99 रूपी से मिल जाए तो तूलसी दासका बच्पन का नाम की आप पुछा है कि किया होगा तो इस प्रस्ण का जो सही एंसर हो जाएगा वो राम बोला था यनके option वर जहाँ पे जो ए ऐ option है वो इस प्रस्ण का राइत एंसर हो जाएगा आपको धुदला दिखाई दे रहा होगा लेकिन हम सही आपको पढ़कर बता देंगे दूस्तों जिससे आपको एटुजेड मालूम हो जाएगा और यहाँ पर दिखिए कि रगुभीर सहाय का जन्म अस्थल कहां है आगरा लखनव प्रयाग या मेरट तो यहाँ बताना है कि रगुभीर सहाय का जो जन्म अस्थान है वो कहां है तो इस परशने का राइट अंसर क्या आना चाहिए लखनव जो भी दोस्त आप्सन नमर बी के साथ गये हैं लखनव उत्तर परदेश उनका बिल्कुल ही राइट अंसर हो जगा और यहाँ पे आपक चोड़ कर भागता है उसे गोली मार दी जाती है उप्युक्त पंक्ती कीस पार्ट से ली गई है उसने कहा था प्रकीत और समाज सिपाही की माँ और दी है गाव का घौर तो यह प्रशन तर पढ़ते ही आपका इंसर आजना चाहिए कि फोजी वहां लखने के लिए है वो भ और सी सी इस दर आइटेंस फोर दिसकोशन और यहां पर है कि निमनली खित में से किस कहानी में गेंगरीन का उलेख कीस कहानी में है यहां पर बताना है कि गेंगरीन का उलेख कीस कहानी में है तो उसने कहा था रोज तीरिश और डी है इनमें से को नहीं तो इस परशन का जो रोज यह एक परकर का कहानी है और गेंगरीन का उले 20 पार्ट से में किया गया है तो वह रोज पार्ट से यानि कि आपसन और जो B आपसन है वह इस परस्ट का राइट एंसरोज का आपसन नमर B चलिए नेक्षण परस्ट को देखते हैं और यहाँ परस्ट भी आपके सामने आचुका है कि रोज कहानी की नाइका कौन है सुनीता ममता मालती और डिह रागिनी तो रोज कहानी की यहाँ पर नाइका पूछा गया है कि क्या हो जाएगा तो यहाँ पर मालती इसका सही अंसरो और यहां पे प्रश्न भी आपके सामने आचुगा है दोस्तो कि समपुर्ण करांति का नारा किस ने दिया था दिनकर उद्यश्व प्रकाशल न्रायन बालकृष्ण भठ और डि है मुरार्जी दसाई तो इसका राइट एंसर क्या होना चाहिए कि स्मपुर्ण करांति का नार और भी दोस्तों आए नेक्षन प्रस्ण को देखते हैं और यहां पर प्रस्ण भी आपके सामने आ चुका है कि लोग भूल गए हैं कि इसकी राशना है सूर्दास गया निंद्रपती भूशन या रगवीर सा है तो यहां पर बताना है कि लोग भूल गए हैं कि इसकी राशना तो यहां पर इसका राइट एंसर जो भी दोस्त अप्सन नमर डी बता रहे हैं कि रोगवीर सहाए उनका राइट एंसर रोज़ेगा ऑप्सन नमर डी डी इस दर आइट एंसर फोर दिसकोशन आये हम लोग नेक्षिन प्रस्वन भी देख लेते हैं और यहां पर बताना है कि दिनकरजी को निम्र में से कौन सा पुलस्कार दिया गया था पद में सिरी पद में भूशन पद में भी भूशन और यहां पे पद में तो यहां पर दिनकर जी को निम्र में से कौन सा पुरुसकार दिया गया था सभी कोशन बहुत ही महत्यपोर्ण है दोस्तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि ये कोशन जो है प्रिभिय सीर में बारब कोशन पुछ लिये जाते हैं तो यहाँ पे थोरा सा पढ़ने में आपको दीकत होगी लेकिन हम आपको सही में सही पढ़ कर बता दे रहे हैं तो यहाँ पे पुछा गया है कि दिनकर जी को निम्र में से कौन सा पुरुसकार दिया गया था तो इस प्रस्न का राइट एंसर जो भी दोस्त अपसन अबर B बता रहे हैं पद्व भुशन उनका राइट एंसर रोजीगा अपसन अबर B B is the right answer for discussion चलिए हम लोग नेक्षन प्रस्न का भी अच्छे से कबर कर लेते हैं और यहां पर प्रस्न भी आपके सामने आ चुका है कि मोहारा केष रचीत नाटक संग्रह यानि कि मोहारा केष के दवरा कौंसा नाटक संग्रह लिखा गया था उतर प्रियदर सी सत्यहरी संद्र और पहला राजा और अस असाड का एक दिन तो मुहारा केस के दोरा कौन से नाटक संगरह लिखा गया था तो यहाँ पे तिरह का उप्सन नमर जो भी दोस्त उप्सन नमर डी बता रहे हैं कि असाड का एक दीन उनका राइट एंस रोज़ेगा उप्सन नमर डी डी इस दे राइट एंस अफोर दिसकोशन चलिए हम लोग नेकशन प्रस्ट को भी अच्छे से कवर कर लेते हैं और यहाँ पे देखिए कि बात चीत साहित्या कौन सी विद्या है नाटक निबंध उपनियास और कहानी जो भी दोस्तों नए जूरे हैं चैनल से वो जरूर ही सब्सक्राइब कर लिजीगा क्योंकि आपको डेली चार या पांच कलास होती है डेली आपको सुबह सात बजे, सुबह दस बजे और साम चार बजे और रात के आठ बज के बीस मिनट पर कलासे होती है तो आप सब्सक्राइब जरूर कर लेजीगा और सेशन में आप जरूर जूरने का प्रयास केजिएगा बहुत ही महत्यपोल कलासे अब होंगी जो आपके लिए A to Z जो है की आप सक्सेस की काम करेगी यहां से कोशन हंडे परसेंट आपके बोड़ी जरूर में पुछ लिए जाते हैं तो सुबह साथ बजे, सुबह दस बजे, चार बजे साम और आठ बज के बीस मिनट पर रात में कलासे होती है तो यहां पे बात चीत साहित्य कौन सी बिद्या है इपाताना है तो यहां पे अब तक आपका इंसर भी आज गया होगा कि यह एक परकर का निबंध होता है बात चीत और जल्दी से बता दिजी कि बात चीत के लेखा का कौन है तो इस परस्ट का राइट इंसर ज़गा आपसन नमर बी आए नेक्षन परस्ट को देखते हैं और यहां पे है कि बालकृष्ण भट कीस काल के रसनकार हैं तो यहां रिती काल, भक्ती काल और अधुनी काल डी है आदी काल तो बालकृष्ण भट यहां बताना है कि कीस काल के रसनकार हैं तो अब तक आपका इंसर भी आगे होगा कि इस परस्न का इंसर क्या हो आना चाहिए तो बाल क्रिष्ण भर्ड जो थे या रीती का, सोरी अधुनी काल के रस्नकार है यानि कि ओप्सन अबर जो यहाँ पे जो C ओप्सन है वह इस परस्न का राइट एंसर जोगा ऑप्सन अबर C जो भी दोस्त ऑप्सन अबर C बता रहे हैं उनका बिल्कुल ही सही एंसर हो जगा तो आए हम लोग नेक्ष्ण परस्न को देख लेते हैं और यहाँ पर परस्न भी आपके सामने आ चुका है बहुत दास, जायसी, कबीरदास और सूर्दास तो यहाँ पर पूछा गया है बहुत बहुत क्रीकृष्ण तो इस परस्न का भी इंसर आपका आ गया होगा कि क्या होना चाहिए तो यह सूलह का D हो जेगा सूर्दास यहिस परस्न का राइट एंस अगा सब्सक्राइब कर लिए और अपने दोस्तों को जरूर इस वीडियो को या इस चानल के बारे में थोड़ा सा बताने का प्रयास किजेगा क्योंकि यह जो चानल है यह एक परकर का प्रिवार है और इस प्रिवार को जो हम लोग बढ़ाएं है वो आप और हम मिलकर ही बढ़ाएं दोस्तों इस प्रिवार को अधिक साधिक जरूर बढ़ाने का प्रयास किजेगा क्योंकि यह जो प्रिवार है वो आप पर ही सिर्फ उमीदे करता है हम तो आपको सेशन के माध्यम से करवाए इस पर बहुत ही अच्छे नमबर लाने वाले हैं सभी मिलकर तो इसे आप जरूर ही बढ़ाने का प्रयास किजेगा आईए हम लोग नेक्ष्ण प्रस्ट को देखते हैं और यहां पर सुभाद्रा कुमारी चोहान की कभीता कौन का नाम क्या होगा रोज पुत्र वियो गाउं अप्स नमर भी जो भी दोस्त आपसन नमर भी बता रहे हैं उनका बिल्कुल ही सही अंसर होज़ेगा और यहां पर आप देख सकते हैं कि तो यहां पर प्रस्ट भी आपके सामने आच चुक है दोस्तों कि प्यारे नने बेटे को कभीता में लोहा किसका परतिक है नमका मसीन का कर्मक या धर्मका तो इस प्रस्ट का एंसर अप तक आप दे दिये होंगे कि प्यारे नने बेटे को कभीता में लोहा किसका परतिक है तो इस परस्ने का एंसर जो भी दोस्त अप्सन नबर C बता रहे हैं कर्म का उनका राइट एंसर होजगा ऑप्सन नबर C C is the right answer for discussion जो भी दोस्त अगर फालतु कमेंट करते हैं उनको हम या तो टाम आउट कर देंगे या तो उसे रिम्यूब कर देंगे दोस्तो तो फालतु के कमेंटर नहीं किजेगा दोस्तो क्योंकि बोर्ड एक्जामना ज़्दी का रही है मजाग करेंगे तो आपका रिजॉल्ट भी मजाग की तरह बन जाएगा और लोग आप पर हसेंगे ही दोस्तो तो फालतु कमेंटर ना किजेगा क्योंकि सबका इज़त होता है तो यहां पर है इस परशन करे राइथि इंसर घेगा आप सन्मर C इसका सही इंसर हो जएगा तो चलिए दूस्तों नेक्षन परशन का देखते हैं और यहां पर है कि हिंडी साहित्य का सुर्य की से कहा जाता है तो इस परशने का ही एंसर अब तक आप दे दिये होंगे कि हिंदी साहित्य के सूर्य की से कहा जाता है तूलसी दास, सूर्दास या कबीर दास और डी है जायसी और जायसी के दोरा एक पार्थ एक महत्पूर्ण गरंथ लिखा गया था दोस्तों तो उस गरंथ का नाम क्या है तो जली से टाइप कर जायसी के दोरा एक गरंथ लिखा गया था उस गरंथ क्या नाम है तो हिंदी साहित्य के सूर्य की से कहा जाता है तो इस परशने का राइट एंसर हो जगा सूर्दास सूर्दास को ही इंदी सही तेका सूर यह कहा जाता है यह जो ए अप्सन है वह इस परस्ने का राइट एंसर हो जगा और जायसी के दोरा एक गहत लिखा गया था उसका नाम था पदमावत याद रखेगा बाल बाल हमारे बोड़ी जाब पूछा जाता है कि पदमावत की इसके कारण लेकिन हम आपके बीच सही में सही इंसर और कोसंस परते हुए चलेंगे कि बरवे रमायन किसकी रचना है सूर दास तूलसी रचना है तो इस परस्ने का इंसर जो भी दोस्त अप्षम नमबर भी बता रहे हैं कि तूलसी दास इस परस्ने कराइट एंस उजगा और यहाँ पर देखिए कि भूशन कीस काल के कभी माने जाते थे, माने जाते हैं रीती काल, अधुनी काल, भक्ती कार्या, डी है आधी काल, तो यहाँ पर बताना है कि भूशन जी कीस काल के कभी माने जाते हैं, तो यहाँ पर 21 का ओप्सन नमर जो A दिये हैं, उनका राइट और टो यहां पर आप देख रहे होंगे प्रस्ट को कि कभियों का कभी की को कहा जाता है रगवीर सहाए समसीर बहादूर सी तूलसीदास और पॉन थे तो प्रस्ट का कभी की राइट एंसर के आना चाहिए तो समसीर बहादूर, C को कहा जाता है कवियों का कवि, इस परस्ने का राइट एंसर होज़ेगा option number B, B option है जो कि सही answer होज़ेगा सेशन अची लग रही हो, तो like जो कीज़ेगा दोस्तों और अगर चानल से नए जुड़े हो, तो जोड़ी ही subscribe कर लिज़ेगा और यहाँ पर देखिए कि तूलसी दास की पत्नी का नाम क्या था गितावली, प्रभावती, रतनावली या दिपावली तो यहाँ पर तूलसी दास की पत्नी का नाम पूछा गया है कि कौन सा option जो है, वह सही answer होज़ेगा तो यहाँ पे तूलसीद आस की जो पतनी थी उनका रतनावली नाम था जिर्टित्र परधान, कर्मपरधान, धर्मपरधान उर डी है इन में से को नहीं तो उसने कहा था कि इस परकार की कहानी है अब तक आप इसका answer भी दे दिये होंगे कि इसका answer क्या होना चाहिए तो इस परशने का राइट एंसर होजगा option number B कर्म परधान इस परशने का राइट एंसर होजगा option number B सेसा नाशी लेग रही हो तो लाइक जो किज़ेगा दोस्तों और चार्ट से अगर नए जो रहे हो तो जो ही subscribe कर लेजगा और यहाँ पर देख सकते हैं कि सीवा जी के पूत्र का नाम क्या था यहाँ बताना है कि सीवा जी के पूत्र का नाम क्या था बीरासी साहो जी सेरासी या डी है इन में से कोई नहीं तो सीवा जी का पूत्र का नाम यहाँ बताना है कि कौन सा होजगा तो साहो जी इस परकार से इस महत्यपोर्ण सेशन को यहाई पर खत्म किया जाता है अगर यह सेशन आपको थोड़ा सा भी अच्छ लेगी हो तो लाइक जोड़ो कीजेगे दोस्तों और अगर चान से नहीं जुड़े हो तो जोड़ ही सबस्क्राइब कर लिजगा इसी परकार से महत्यपोर्ण सेशन आते रहेंगी तापकि आपको बोड़िक जामें एक भी प्रस्टोतर आप अब अब्जेक्टिव से न चुटे दोस्तों पीडियेफ लेना हो तो पीडियेफ आपको इसी नंबर पे आप कंटेक्ट करके बात करके आप पीडियेफ ले सकते हैं इस नंबर पे आप बालत करके पीडियेफ लेना चाहते हैं या इसकी जनकाई लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं बिल्कुली आसानी से अगर पीडियेफ मिल देगा बहुत ही कम रुपी से जो की पूरे यूटूपर सबसे कम फी जो है वह इसी चानल से लिया जाता है तो अभी के लिए तना है दोस्तो तो हसते रहिए और मुस्कराते रहिए और अपनी त्यारी को मजबूत करते रहिए तो अभी के लिए तना है दोस्तो जैहिन दे